कुआरी कन्याओं का करीब एक माहा तक चलने वाला ब्रत पीडिया आज नदी या तलाब में भी सर्जन के बाद समाप्त हो गया। इस अमन्द में अन्य भी कहानिया है लेकिन मुझे कहीं से एक कहानी मिली जो आपके समक्च रखना चाहता हूँ। पर सुएगी और चांदी के वरतन में खाएगी आप लोग इनकी चिंता न करें हम लोग अच्छी तरह से इनकी देखवाल करेंगे लेकिन भाईयों के जाने के बाद भावियां उसे सताने लगी सिवाई छोटी भावी को छोड़ कर एक बार भावियों ने सोन्चिरया को चलन लेकर कहा कि इसमें पानी भर कर लाओ सोन्चिरया नदी किनारे गई जहांँ पानी भरी सारा पानी चलनी से नीचे गिर गिया इसके बाद वह रोने लगी तब तक वहाँ चीटियों का जून पहुंचा चीटियों ने सोनची रहिया से उसके रोने का कारण पूछा उसके बाद चीटिया चलनी के हर चिद्र में बैठ गई और सोनची रहिया चलनी में पानी भर कर भावियों के पास लेकर पहुंची यह देकर भावियों को अचर हुआ फिर उन लोगों ने उसे जंगल से लकड़ी काड़ कर लाने को कहा, लेकिन रसी नहीं दिया, सोन्चिरया जंगल में लकड़ी कत्रित की, लेकिन रसी न होने के कारण वह वहीं बैटकर रोने लगी, तब जाकर सर्प देवता निकले और उन्होंने कहा कि मेरे उपर लकड़ी रख लेकर रोने लगी तब तक चीडियों का जूंड आया और रोने का कारण पूछा फिर बुज़ूर्गी चीडिया के काने पर सभी चीडियों ने धान के छिल्गे को चावल से अलग कर दिया जिसके बाद भी सोन्ची रहिया के भावियों का अत्याचार कम नहीं हुआ उन बैट कर रो रही थी तभी उसके भाई बाहर से कमा करके आ रहे थे सोंची रहिया ने भाईयों से भावियों के कष्ट को सुनाया बड़े भाई ने अपना जंगा फाड़ कर सोंची रहिया को उसमें बैठा लिया भाईयों ने घर आया तो अपनी अपनी पत्नियों से सोंची दाल कर चुले पर चड़ाया और अपनी अपनी पत्नियों से भाईयों ने कहा कि उस चुले का चकर लगाओ और कहो कि ताई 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 अब ना सताई ना हो तो बढ़ होके कड़ाई तार तार उतर जाई या कहते हुए सोंचिरया की भाविया चुले का चकर लगाने लगी छ छोटी वाली भावी थी तो वह बच गई मनियार से विरेंदर सिंग की रिपोर्ट